भारतीय चित्रकला के षडांग, अर्थात भारतीय चित्रकला के छह अंग। इस अध्याय के अंतर्गत हम लोग अब तक षडांग की प्रस्तावना एवं इसके प्रथम अंग रूप भेद के बारे में अध्ययन कर चुके हैं। प्रिय छात्रों, आज हम इसके द्वितीय अंग अर्थात प्रमाण के बारे में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। प्रमाण अथवा अनुपात के बारे में आज हम अध्ययन करेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि कामसूत्र में यह श्लोक वर्णित है, रूप भेदा परमाणानि भाव लावण्य योजनम सादृश्य वर्णिका भंग इति चित्र षडकम। इस प्रकार चित्रकला के ये छह अंग होते हैं जिनके बारे में हम चर्चा कर चुके हैं। प्रमाण, प्रमाण का अर्थ होता है अनुपात, नाप, मात्रा। जिस प्रकार तालहीन संगीत रस को, रस का बोध नहीं कराता, उसी प्रकार प्रमाणहीन चित्र से भी रस की उत्पत्ति नहीं होती है। प्रमाण वह नियम है जिसके द्वारा हम प्रत्येक वस्तु की यथार्थता प्रमाणित कर सकते हैं। यह चित्र का वह अंग है जिसके द्वारा हम किसी चित्र में लंबाई, चौड़ाई आदि दिखाते हैं। अतः प्रत्येक कलाकार में पर्याप्त प्रमाण शक्ति का होना आवश्यक है, तभी वह अपनी रचना में इस नियम का पालन करने में समर्थ होगा। चित्र भी, किसी भी चित्र को बनाते समय हमारे मन में प्रश्न आता है कि हम बना रहे आकार को चित्र में कितना बड़ा अथवा छोटा बनाए। लंबाई चौड़ाई का यह नाप ही अनुपात कहलाता है। यदि हमें किसी गांव का दृश्य बनाना है तो उसमें पहाड़ कितने बड़े बनाए, वृक्ष का आकार कितना हो, कौन सी वस्तु कहाँ पे बनाई जाए आदि का निर्धारण करना ही प्रमाण कहलाता है। सभी आकृतियों का अनुपात एक दूसरे से संबंध होता है। पहाड़ और पेड़ के अनुपात में ही मानवाकृतियां बनाई जाती है, यही अनुपात होता है। प्रत्येक चित्रकार एक देखी हुई वस्तु को कागज पर बनाता है, जैसे विशाल समुद्र प्रमाण के माध्यम से ही छोटे से कागज पर बनाया जा सकता है।
अतः प्रमाण वह शक्ति है जो बड़े से बड़ी तथा छोटे से छोटी वस्तु को भी सरलता से नाप लेती है। इसी शक्ति के माध्यम से हम प्रेस प्रेस्पेक्टिव को चित्र में दिखाते हैं। आप इस चित्र में देखिए कि विश्व, संपूर्ण विश्व के चित्र को एक छोटे से कागज़ पर चित्रित कर दिया गया है। यह नाप और प्रमाण के माध्यम से ही संभव हो पाया है। अर्थात संपूर्ण विश्व को एक छोटे से कागज़ पर दर्शा देना यह प्रमाण का ही उदाहरण है। प्रमाण के माध्यम से हम पशु पक्षियों की भिन्नता, स्त्री पुरुषों आकारों के कद में अंतर, मनुष्य व देवी देवताओं के चित्रों में अंतर निर्धारित करते हैं। मानव शरीर को बनाते समय भी प्रमाण का ज्ञान होना आवश्यक है। प्रमाण के माध्यम से ही हम पशु पक्षियों में भिन्नता और स्त्री पुरुष आकारों के कद में अंतर, मनुष्य व देवताओं के चित्रों में अंतर निर्धारित कर पाते हैं। हमारी हथेली को अगर हम अपने मुँह पर ठोड़ी से बाल और मस्तिष्क मस्तक को मिलाने वाली रेखा पर रखें तो हमें ज्ञात होगा कि हमारा मुख और हथेली का प्रमाण एक ही है। इसे एक इकाई के रूप में ताल कहते हैं। भारतीय प्राचीन ग्रंथों में कुछ मानवीय नाप बताए गए, जिनमें से उत्तम नौ ताल को कहा गया है। निकटता, दूरी, लंबाई, चौड़ाई आदि का आनुपातिक ज्ञान प्रमाण है। भारतीय ग्रंथों में प्रमाण के लिए मानव शरीर के अनुपात का वर्णन स्थान स्थान पर देखने को मिलता है, जहाँ प्रमाण का तात्पर्य प्रत्येक अंग का नाप उसके कद तथा आदर्श के अनुसार हो तथा अंगों में समान विभक्तता हो। प्रमाण शब्द को अनुपात का सौंदर्य मानना अधिक सुविधाजनक है, क्योंकि अनुपात सौंदर्य की सृष्टि नहीं करता, वह कलाकृति के गुणों का ह्रास करता है। प्रमाण युक्त चित्र से ही रस की वास्तविक अनुभूति होती है। चित्र सूत्र के अनुसार एक ताल बारह बारह अंगुल का होता है। मस्तिष्क मस्तिष्क से ठोड़ी तक नाप एक ताल होता है।
इस प्रकार यदि संपूर्ण मुख के तीन बराबर हम भाग कर सकते हैं, जैसे बीच माथे से बोहों तक पहला भाग, दूसरा भाग बोहों से नाक तक और तीसरा भाग नाक से ठुड्डी तक। आप इस चित्र में देखिए कि चेहरे के तीन भाग किए गए हैं। ललाट में जो बीच में रेखा है वहाँ से लेकर बोहों तक और बोहों बोहों से लेकर नाक तक दूसरा भाग और नाक से लेकर ठुड्डी तक तीसरा भाग। इस प्रकार प्रमाण से हम चेहरे का निर्माण कर पाते हैं। प्रसिद्ध चित्रकार माइकल एंजिलो ने स्वस्थ मानव को, मानव जो है उसके शरीर को साढ़े सात ताल में विभाजित किया। यह माइकल एंजिलो के अनुसार है। हमारे यहाँ पर अलग अलग ताल माने गए हैं जिनकी आगे चर्चा करेंगे। माइकल एंजिलो ने एक स्वस्थ मानव के शरीर के साढ़े सात ताल माने हैं, जो आप इस चित्र में देख सकते हो। यहाँ एक ताल चेहरे की इकाई को माना है, दूसरा ताल इसमें आप देखो कि इसमें साढ़े सात ताल में विभाजित किया गया है। ये ताल द्वारा शरीर का विभाजन है। इसके अतिरिक्त हमारे यहाँ प्राचीन ग्रंथों में पांच अन्य प्रकार की आकृतियाँ भी बताई जाती हैं। इन आकृतियों में आप देखिए, जैसे नर की जो आकृति है, प्राचीन जो ग्रंथ है उसमें नर को दस ताल माना है। इसके अंतर्गत जैसे राम, बाली, इंद्र, अर्जुन इस प्रकार की श्रेणी आती है। क्रूर इसके लिए बारह ताल माना है, जो चंडी, भैरव जैसे जो नर को दस ताल माना। आप इस चित्र में देखिए, राम को यहाँ दस ताल के रूप में मानकर चित्रित किया है। इसी प्रकार क्रूर जो है इसको बारह ताल जैसे चंडी, भैरव, यहाँ देखिए आप देवी चंडी को क्रूर रूप में बारह ताल में चित्रित किया है। इसी प्रकार असुर को सोलह ताल का प्रमाण माना है, जैसे रावण, कुंभकर्ण, इनको सोलह ताल के प्रमाण में चित्रित किया गया है। सोलह ताल का प्रमाण इनका माना गया है। इसी प्रकार जो बालक है इसको पांच ताल का प्रमाण माना है। जैसे बालक आकृतियाँ आप इस चित्र में देखिए, बालक को पांच ताल का प्रमाण माना है। इसी प्रकार जो भारतीय ग्रंथ है उनमें अंतिम कुमार जिसको छह ताल का माना है, उसका प्रमाण छह ताल माना है। कौमारी अवस्था से संबंधित आकृतियाँ जैसे आप इस चित्र में देखिए कि इसमें छह ताल इसको माना गया है। इस प्रकार ये भारतीय ग्रंथों के अनुसार ताल निर्धारित किए गए हैं। प्रमाण युक्त चित्र से ही रस की वास्तविक अनुभूति होती है। चित्र सूत्र के अनुसार एक ताल बारह अंगुल का माना गया है। दैनिक जीवन में हम अपनी अनुमान की शक्ति द्वारा दूरी, लंबाई, चौड़ाई का माप करते हैं। यह चेतना प्रमा है। चित्र भूमि पर कहीं कोई रेखा खींचने से प्रारंभ करके चित्र के पूर्ण होने तक किसी स्थान विशेष पर ही कोई ब्रश ब्रश का आघात लगाने के लिए जो बाध्य करती है, वही शक्ति प्रमा होती है। अनुभव, अभ्यास तथा प्रकृति प्रदत्त प्रतिभा तीनों से सम्मिलित ज्ञान से प्रमाण की शक्ति का विकास होता है। प्रमाण को संबद्धता का सिद्धांत भी कहा जाता है। यह आकृतियों का माप या फैलाव तथा सभी आकृतियों का एक दूसरे से संबंध और आकृतियों, तान तथा वर्ण इत्यादि का चित्रभूमि से संबंध निश्चित करता है। यद्यपि मधुर प्रमाण का कोई निश्चित सिद्धांत नहीं बता, बनाया जा सकता तो भी अनुभव व प्रमा शक्ति के बल पर ऐसी सीमाएँ स्वतः बन जाती है जिनका अतिक्रमण करने पर अरुचिकर प्रमाण की उत्पत्ति होती है। रूप भेद के बाद यदि बात करें चित्र में तो प्रमाण वास्तव में स्वयं ही आवश्यक प्रतीत होता है। रूप की प्रमाणहीनता की स्थिति में वह चित्र आकर्षक और सौंदर्यजन्य नहीं लगता है, इसलिए प्रमाण के द्वारा आकर्षक व सौंदर्यपूर्ण बनाया जा सकता है। भारतीय कला मनीषियों ने प्रमाण को ताल, कार्य प्रमाण अथवा मानव उत्पत्ति के नाम से भी संबोधित किया है। अपभ्रंश चित्रों में पशु पक्षियों या पेड़ पौधों के आलेखन में मानव उत्पत्ति का अभाव होने से ही वे नीरस लगते हैं, क्योंकि संबद्धता के सिद्धांत के आधार वे आलेखन से अलग अलग अभिव्यंजक होते हुए भी अरुचिकर हैं। अतः एक चित्रकार के लिए उचित प्रमाण के व्यवहार हेतु अपनी प्रमा शक्ति का अबाध विकास करना परम आवश्यक है। जो भारतीय चित्र में जो ताल माने गए हैं, उसमें माथे से, माथे के बीच से ठोड़ी तक एक ताल, कंधे की ठोड़ी से छाती तक दूसरा ताल, छाती से नाभि तक तीसरा ताल, नाभि से नितंब तक चौथा ताल। इस प्रकार ये नितंब तक चार ताल है और नीचे चार, नीचे पांच ताल माने गए हैं जो उत्तम नौ तालों के अंतर्गत आते हैं। पाँच व छः नितंब के घुटनों तक, इसके अंतर्गत दो हैं। सात व आठ घुटनों से पेट के टखने तक इसमें दो है और अंतिम नवा। इस प्रकार यह जो नौ नौ ताल इसमें माने गए हैं। नवे भाग में आधा एक बटा चार गला, ऐसे ही घुटने की टोपी, माथे से चांद तक, इस प्रकार ये जो माने हैं नौ ताल, इसको श्रेष्ठ माना है। आप इन चित्रों में भी देख सकते हो, जैसे नौ ताल में ये वाला इधर वाला चित्र विभाजित किया गया है। इस प्रकार आज का हमारा टॉपिक है प्रमाण, जो भारतीय चित्रकला के छह अंगों में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। प्रमाण के द्वारा ही चित्रकार अपने चित्रों में प्रत्येक वस्तु को, रंग को प्रमाणयुक्त या अनुपात या मात्रा में रखकर उस चित्र को आकर्षक बना पाता है। धन्यवाद।